आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ सवाल है बिटा हमारे पास में के द्रव में डुबाने पर वस्तू का आभासी भार जो है ये खाले इस्थान है ये कैसा होता है तो चलिए हम लोग देखते हैं बिटा ये यहाँ पर जैसी के हमारे पास में यहाँ पर ये कोई Container है और इस Container के अंदर हमने क्या कर दिया किसी भी एक वस्तू को डाल दिया अच्छा इसके अंदर क्या था इसके अंदर कोई सा भी एक द्रव भरा हुआ था ये कुछ इस तरीके से इसके अंदर जो है ये द्रव भरा हुआ है अब हमने इसके उपर क्या भर दिया इसके अंदर जो है एक वस्तू को डाल गिया, जो कि ये रहा, ठीक है, अब इस वस्तू पर नीचे की तरफ में लगने वाला एक तो बल होगा mg, है ना, तो ये जो mg होता है बेटा, ये इसका वास्तविक भार होता है, mg क्या होता है बेटा, इसका वास्तविक भार, ठीक है, लेकिन जब हम लोग इसको ड्रो में डालते है, तो ड्रो इस पर क्या करता है बेटा, ऊपर की तरफ में एक उत्प्लावक बल लगाता है, fb, है ना, एक उत्प्लावक बल लगाता है, fb, ये होता है उत्प्लावक बल, उत्प्लावक बल, ठीक है, और साथ ही साथ क्या होता है बेटा, इस पर जो है ना एके FV भी लगता है जो होता है हमारे पास में श्यान बल है ना श्यान बल तो इसके कारण क्या होता है बेटा ये जो नीचे अब अगर मैं क्या कर दूँगा इस वाली वस्तु को यहां से किसी एक इस पिलास से बांध करके और ऐसे करके अगर मैं तोलूंगा तो इसका जो वजन आएगा आवासी भार आभासी भार वह कीसा आजाएगा अगरम किस से? Mg से जो के इसका वास्तविक भार है ठीके? यानि कि आवासी भार घट जाता है इस पर दालने के कारण क्यों? क्योंकि वित्री दिशा में जो है बटा ये Fb भी लगता है अगर मैं श्यान बलको बिलकुल नगण्य मालूँ बाइदवे नगण्या है ठीक है यह माना ठीक है तो जो W-B आ जाएगा हमारे पास में वो कितना आ जाएगा W- जो है वो बराबर होगा हमारे पास में M-G-F-B के बराबर जो उत्कलावक बल जोता है तो यानि कि द्रव में डुबोने पर वस्तू का आबासी भार धटता है है ना घटता है यह इसका उत्तर है वस्तू धन्यवाद क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट IIT जेही मीन्स और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही राउनलोड करें डाउटने टाप यह वस्ताप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर